कि हेलो फ्रेंट स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में डिकल टिप्स में आज हम आपके लाएं बहुत ही बेतरी टैबलेट है ओमना कोटल 5 एमजी इस टैबलेट के बारे में पूरी जानकारी देंगे इसे कैसे इसमाल करना चाहिए क्या यूजिस है क्या साइड रबेक्ट तो उसकी बात करते हैं इस साल्ड से और डिस्परसेबल इन दोनों साल्ड से मिला या इस्परसल के मतलब होता है खुलना इस एक्ट्रेट साल्ड है यह मतलब टैबलेट है इस लिए इस टैबलेट को इसका जो नाम दिया गया है ओमना कोटल 5 एम जी नाम से इसकी टैन भी जाती है जू साल्ड वाइस लॉन वाइस लॉन टैबलेट में होता है वही साल्ड इसमें दिया गया है सेम साल्ड ले उस नाम चेंज होगा करता है उसका तो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं जैसा कि देख सकते हैं आप यह ओमनोकूल 5 एमजी टैबलेट है सबसे तो मैं इसकी कंपोविसशन की बात करी मैंने अभ़ा आपको की मैनिफेक्टर ड्डेट की बदक हम इसकी मैनिफेक्टर डीट क्या है यूजिस की बात करते हैं जैसा कि आपको फंगल इनफेक्शन हो गया या इंटिक इनफेक्शन है या आपको दवाई आपने खाई है को रहे हैं उसका रेक्शन हो गया और एक्षन को खतम करने के लिए इस टेबलेट का इसमाल कर रहा जाता है जैसे आपके बॉड़ी में साइट पैक्ट हो गया है उसका रहा तो उसको नच्ट करने के लिए टेबलेट का इस्तमाल करा या ता है बहुत ही वेधरी नियुक्त प्रेणड ये लेना तब कि बात करें तरिके साइड ऑफ पाफिक होते हैं जिसे सिर्व भारी पन लगना बांता सिर्मे दर्द कर ना चक्कर अना और वत्काहई आना और बडी में इसमाल कर रहा है तो सबसे पहले तो Apenic सब्सक्राइब करें वैसे आप इस्तमाल ना करें यह चीज़ धियान में रखें तो फ्रेंड आज की वीडियो में इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो शेयर करो और ऐसी दवाई की जान गई जानना चाहते हो तो आप प्लीस हमारी चैनल को स्क्राइब करें ताकि हम आपको अच्छी वीडियो देते रहें अच्छी वीडियो की जान का ली जूए आप तक पहुताते रहें ठीक है फ्रेंड्स